हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम हबीब है। आप देख रहे हैं blind knowledge Hindi YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कंप्यूटर के बेसिक्स जानेंगे। अगर आप एक विजुअली चैलेंज पर्सन हैं, कंप्यूटर सीखना चाह रहे हैं तो राइट जगह है दोस्तों। तो चलिए रोज़ की तरह आज भी कुछ नया जानते हैं। इसका पार्ट टू आपको इस चैनल पे मिल जाएगा दोस्तों, आप वो भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली बात, अगर आप एक विजुअली चैलेंज पर्सन हैं, आप समझ रहे हैं कंप्यूटर यूज़ नहीं कर सकेंगे आप, ऐसी बात नहीं है। आप भी कंप्यूटर को बड़े आसानी से यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे कुछ सॉफ्टवेयर्स की मदद लेनी होती है दोस्तों। सॉफ्टवेयर स्क्रीन रीडर्स होते हैं दोस्तों। ये स्क्रीन रीडर्स क्या करते हैं, जो कुछ भी टेक्स्ट है उस टेक्स्ट को ऑडियो फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देते हैं दोस्तों। यानी आप कंप्यूटर पे जो कुछ भी टेक्स्ट है उसे अच्छे से आप सुनकर अपने कंप्यूटर को यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। स्क्रीन रीडर्स की बात की गई तो एन वी डी ए मिल जाएगा और आपको जॉस स्क्रीन रीडर मिल जाएगा दोस्तों। ये दो पॉपुलर स्क्रीन रीडर्स है दोस्तों। ध्यान दीजिए, यहाँ पे मैं जो कुछ भी स्क्रीन रीडर्स बता रहा हूँ वो स्क्रीन रीडर्स के वीडियोस आपको इस चैनल पे मिल जाएंगे दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों Braille डिस्प्ले आ जाता है। Braille डिस्प्ले एक ऐसा सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का कॉम्बिनेशन का डिवाइस होता है। यहाँ पे जो कुछ भी टेक्स्ट हमारे कंप्यूटर पे आ रहा है उसे ब्रेली में कन्वर्ट कर देता है। यानी यहाँ पे हमें टैक्टाइल फीडबैक मिल जाएगा दोस्तों कंप्यूटर के टेक्स्ट का। आप कंप्यूटर के जो कुछ भी टेक्स्ट को है ब्रेली में पढ़ के आप कंप्यूटर को यूज़ कर सकेंगे दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों, जब कभी भी आप कंप्यूटर परचेस कर रहे हैं तब अच्छे से बड़े साइज़ का स्क्रीन परचेस कीजिए दोस्तों। आप यहाँ पे मैग्नीफिकेशन सॉफ्टवेयर्स भी यूज़ कर सकते हैं। मैग्नीफिकेशन सॉफ्टवेयर की बात की गई तो मैजिक मैग्नीफिकेशन सॉफ्टवेयर बहुत पॉपुलर सॉफ्टवेयर है दोस्तों, आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों हमें कंप्यूटर में एस एस डी प्रीफर करनी चाहिए दोस्तों। ये एक ऐसी हार्ड डिस्क होती है जो उस कंप्यूटर को स्लो नहीं होने देती है। यहाँ पे हम भारी भरकम स्क्रीन रीडर्स चलाएंगे तभी भी अपना कंप्यूटर स्लो नहीं होगा, हीटिंग इशू नहीं आएगा। उसके बाद में दोस्तों स्कैनिंग और रीडिंग सॉल्यूशंस आ जाते हैं। स्कैनिंग और रीडिंग सॉल्यूशंस एक ऐसा सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का कॉम्बिनेशन होता है। यहाँ पे हम एक स्कैनर और एक सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हैं दोस्तों अपनी पढ़ाई करने के लिए। जो कुछ भी स्कैन्ड डॉक्यूमेंट्स होते हैं उन डॉक्यूमेंट्स को ये सॉफ्टवेयर पढ़ के सुनाता है। असलियत में ये इमेज फॉर्मेट में स्कैन होते हैं, लेकिन ये टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देता है अपना स्क्रीन रीडर और पढ़ के सुनाता है। इसकी बात की गई तो कर्जवेल स्कैनिंग सॉफ्टवेयर आपको मिल जाएगा, आप ये भी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों जब कभी भी हम कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं हमें थोड़ा सा एक अलग सा फीडबैक चाहिए होता है कीबोर्ड पे की प्रेस हुई या नहीं हुई ये जानने के लिए। आप इसके लिए मैकेनिकल कीबोर्ड प्रीफर कर सकते हैं दोस्तों। मैकेनिकल कीबोर्ड में आपको जो कुछ भी कीज़ है वो आपको समझ में आएगा। आप की प्रेस करेंगे तो की प्रेस हुई या नहीं हुई आपको मिल जाएगा वहाँ पे फीडबैक। इसी तरीके से आपको थोड़ा हेडफोन्स भी अच्छे से देख कर लेने होते हैं दोस्तों। हेडफोन्स ऐसे परचेज़ कीजिए आप ज़्यादा टाइम भी आप हेडफोन यूज़ करेंगे तो आपको किसी तरीके का प्रॉब्लम ना आए। आप स्टूडियो मॉनिटर्स भी प्रीफर कर सकते हैं दोस्तों। स्टूडियो मॉनिटर्स एक ऐसे हेडफोन्स होते हैं जिन्हें ज़्यादातर ऑडियो मॉनिटर करने के लिए लोग प्रीफर करते हैं दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों हमें कंप्यूटर ऐसा परचेज़ करना चाहिए जिससे शॉक ना लग सके, यानी कंप्यूटर शॉक प्रूफ होना चाहिए दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों, जब कभी भी आप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं तब कंप्यूटर को आपको कुछ इस तरीके से सेटअप करना चाहिए दोस्तों।
जब कभी भी कंप्यूटर ऑन होगा तब आपका स्क्रीन रीडर भी ऑन हो जाना चाहिए और कई सिक्योर स्क्रीन्स पे भी आपका स्क्रीन रीडर काम करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल के लिए आपका कंप्यूटर अपडेट्स इंस्टॉल कर रहा है, वहाँ पे भी आपका स्क्रीन रीडर अपडेट्स का प्रोग्रेस बताना चाहिए आपको। ऐसे आपको कंप्यूटर को सेटअप करना चाहिए दोस्तों। आगे की वीडियोस में हम और भी जानकारी लेंगे दोस्तों, कंप्यूटर को कैसे यूज़ किया जाता है उसमें। अगर आपको चैनल अच्छा लग रहा है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये वीडियो इतनी ही, पार्ट टू भी देख सकते हैं, वो भी आपको इस चैनल पे मिल जाएगा। किसी और वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए गुड बाय।